Hello everyone, welcome back to our channel. आप देख रहे हैं हेल्दी और टेस्टी केक, और इस केक को हम बिना शुगर के बिना मैदे के बनाएंगे, जो कि बहुत हेल्दी होगा। और इसको बनाने वाली सभी सामग्री हमारे घर में अवेलेबल होती है। तो सबसे पहले स्टेप में हम एक ओवन लेंगे और उसमें नमक डाल देंगे उसके तले में। जब तक हमारा नमक फ्री हीट होता है, ओवन पे ढक्कन लगा देते हैं और हम अपने केक का मिश्रण तैयार करते हैं। आइए देखते हैं।
के लिए हमने 1 कप आटा लिया है और आटे के अकॉर्डिंग हमने इसमें 3 डलियाँ गुड़ की ली है। जितना भी आपका आटा हो आप उसके अकॉर्डिंग गुड़ यूज़ करें। कुछ मिक्स ड्राई फ्रूट्स लिए हैं मैंने, आधा कप दही लिया है, 1 चम्मच बेकिंग सोडा और आधा चम्मच बेकिंग पाउडर। सबसे पहले हम हमारा ये जो गुड़ है वो पिघला लेते हैं। तो ये देखिए, आप देख सकते हैं हमने अपने गुड़ को जो है वो पिघला लिया है। अब हम अपने सारे मिक्सचर को मिक्स कर लेते हैं। उसके लिए हम एक बाउल लेंगे और इसमें हम अपना आटा डालेंगे। मैंने इसमें फ्रेंड्स ना मैदे का यूज़ किया है और ना शुगर का, क्योंकि आटा जो है वो मैदे के कंपैरिजन में बहुत हेल्दी होता है। अब हम इसमें गुड़ डालेंगे और इसको अच्छे से इसमें मिक्स करेंगे। तो फ्रेंड्स, अब हम हमारे बैटर में जो हमारा दही है वो मिक्स कर लेंगे। मैंने फ्रेश दही यूज़ किया है, आप चाहें तो खट्टा दही भी यूज़ कर सकते हैं। और अब इसको अच्छे से मिक्स कर लें। तो हमने बैटर को अच्छे से मिक्स कर लिया है। अब हम इसमें हमारा बेकिंग सोडा ऐड करेंगे और साथ में बेकिंग पाउडर भी। इसको अच्छे से मिक्स कर लें इसमें। तो हमारा बैटर जो है वो बिल्कुल तैयार है। अब हम इसको अपने केक टिन में ट्रांसफर कर लेते हैं। आप देख सकते हो, ये देखिए हमारे बैटर की कंसिस्टेंसी बिल्कुल ऐसी होनी चाहिए। तो मैंने एक एल्यूमिनियम का केक टिन लिया है, इसको हम पहले ग्रीस करेंगे। आप ब्रशिंग से इसको ग्रीस करें, क्योंकि इससे क्या होगा कि ऑयल भी कम लगेगा और अच्छे से लग जाएगा।
तो अब हम इसको थोड़ा सा ऐसे आप टैप कर लें ताकि ये सारी साइड्स में इक्वली स्प्लिट हो जाए। अब हम इसमें ये जो हमारे ड्राई फ्रूट्स है वो ऐड करेंगे। आप चाहें तो इनको स्किप कर सकते हो, बट इससे क्या होगा कि हमारे केक का जो टेस्ट है वो बहुत अच्छा आएगा। और आप अपनी पसंद के अकॉर्डिंग जो भी आपको ड्राई फ्रूट्स पसंद हो आप वो यूज़ कर सकते हो। तो अब हम इनको ओवन में रख देते हैं। हमने ओवन को प्री हीट कर लिया था फ्रेंड्स। तो अब हम जो है इसको खोलेंगे और आप देख सकते हो हमारा नमक जो है वो गर्म हो चुका है।
केक टिन को हम इसके अंदर रख देंगे और लगभग 30 टू 45 मिनट तक स्लो गैस पे हमें इसे पकाना है। मीडियम गैस पे ये 30 मिनट में पक जाता है और स्लो गैस में 45 मिनट लगते हैं। 35 मिनट हुए हैं। देखिए हमारा केक अच्छी तरह से बेक हो गया है। तो हम नाइफ से इसको चेक करके बाहर निकाल लेते हैं।
केक को बाहर निकाल लिया है। अब हम अपना केक नाइफ की हेल्प से चेक कर लेते हैं। तो ये देखिए हमारा नाइफ बिल्कुल भी नाइफ के चिपका नहीं है, केक एकदम प्लेन हमारा नाइफ बाहर निकला है। तो हमारा केक पक चुका है। अब हम इसको 5 मिनट के लिए ठंडा होने के लिए रख देंगे। उसके बाद हम इसको एक प्लेट में निकाल लेंगे। तो 5 मिनट हो चुके हैं। अब हम अपने केक को जो है वो इस तरह साइड से नाइफ की हेल्प से इस तरह हल्का हल्का प्रेस करेंगे ताकि हमारा जो केक है वो आसानी से बाहर निकल जाए। और आप देख सकते हो हमारा केक जो है वो साइड में भी बिल्कुल भी नहीं चिपका है और हमारा नाइफ जो है वो इजीली इसमें स्प्लिट हो रहा है। तो अब हम इसको ऐसे हल्का हल्का प्रेस करेंगे तो ये इजीली निकल जाएगा। वाओ, बहुत ही हमारा केक ये आप देख सकते हो बहुत अच्छे से पक्के रेडी हुआ है, बिल्कुल भी जला नहीं है और इसका कलर भी बहुत अच्छा आया है। तो मैं आपको इसको कट करके दिखाती हूँ। और आप देख सकते हो कि हमारा केक जो है वो बहुत स्पंजी है, बहुत इजीली कट रहा है। और ये देखिए आप इसका स्पंज देख सकते हो, बहुत स्पंजी बनाया है और ये दोनों तरफ से बहुत अच्छे से सिक्के रेडी हुआ है। तो आपको हमारा केक कैसा लगा प्लीज हमें जरूर बताइएगा। आपको ये वीडियो कैसा लगा हमें जरूर बताइएगा। अगर आपने अभी तक हमारा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज इसे सब्सक्राइब कर लीजिए। हम मिलेंगे आपसे एक नेक्स्ट वीडियो में एक बहुत ही इजी और बहुत ही टेस्टी रेसिपी के साथ। तब तक के लिए बाय बाय।